हाई गाईज वर्कम टी यूटूब तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google AdSense की किस तरह से हम अपने अकाउंट को बचा सकते हैं सस्पेंड होने से क्या-क्या चीजे हमें नहीं करनी चाहिए जिससे हमारा अकाउंट सस्पेंड हो सकता है और क्या-क्या रीजन है जिससे हमारा अकाउंट सस्पेंड हो जाता है तो यह सारी चीजे आज की इस वीडियो के अंदर में आपको बताऊंगा तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो तो यह है मेरा अकाउंट जो की Google ने मैं सस्पेंड कर दिया है तेंपरली सस्पेंड है यह 30 दिनों के लिए तो 30 दिन तक अब मैं कोई भी एड को शो नहीं करवा सकता अपनी वेबसाइट पे नहीं कोई पैसे कमा सकता हुं तो बिजिख लिए इस क्या था मेरा अकाउंट सस्पेंड होने का रिजन बहुत था करवा हूं और उसके बाद एक अच्छी सी वीडियो बनाओं तो अब मैंने अपना अकाउंट से स्पेंड करवा दिया है और अब मैं वीडियो बना रहा हूं तो basically reason यही था कि मैं अपनी ads पे खुद क्लिक कर दिया करता था और मैंने डराईवाइज इसा नहीं किया कि मैं सिर्फ अपने laptop से ही किक करता था मैंने अपने वॉबाईल फ्या मैं कोई किया कभी मैं दिंग को क्लिक करता था कभी मैं शांद को क्लिक करता था ताकि मैं Google को confuse कर दूँ लेकिन ऐसा नहीं हुआ Google ने ट्रैक कर दी मेरी invalid activities और उसको पता लग जिया कि मैं ये सब कुछ करता हूँ और उसके बाद सीधे Google ने मेरा अकाउंट कर दिया suspend 30 दिनों के लिए तो कभी भी अपनी ही एड्स पे क्लिक मत कीजिएगा इससे होगा क्या आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है temporarily या फिर permanently तो कभी भी अपनी एड्स पे क्लिक मत करो और कभी भी किसी और का device मत लो और वहाँ पे अपनी website मत खोलो और खुदी क्लिक मत करने लग जाओ एड्स पे इससे होगा क्या कि advertisers का नुक्सान होगा साथी साथ Google का नुक्सान होगा अगर advertisers का नुक्सान हो रहा है तो Google को बुरह लगेगा और Google नहीं चाहता कि उनके advertisers का नुक्सान हो बिकॉज जतना भी पैसा आप लोगों को मिलता है AdSense पे या फिर Google को मिलता है वो advertisers से मिलता है तो Google क्या करेगा वो आप ही खुद delete कर देगा वहां से वो सारी गलत चीज़े आप ही कर रहे हो आप ही अपनी ads पे खुद क्लिक कर रहे हो तो यह चीज़े मत करना कभी भी नहीं किसी और की device से नहीं अपनी device से because Google हर चीज़ का track रखता है अब बात करते हैं अगली चीज़ की जो की है social networking sites तो social networking sites में बहुत सारी communities है pages है जहां पे क्या चीज़ होती है exchanges होते है page exchanges मतलब page views के exchanges होते हैं हम आपे एक बंदा बुलेगा कि तू मेरी website पे आ और मैं तेरको 15 views दूँगा और 2 ad click दूँगा तू भी मेरी साथ same कर तू भी मेरी website पे ऐसे ही कर 15 view दे मेरे को और 2 ad click दे तो यह चीज़ जो आप कर रहे हो page views के exchange 15 page view to ad clicks यह भी गलत है because इसका भी track रखा जाता है Google को पता लग जाता है इन चीज़ों के बारे में तो इससे भी आपका account suspend कर दिया जा सकता है और जितने भी पैसे आप कमाते हो इन चीज़ों से वह मत सोचना कि आपको मिलेगा वह हटा दिया जाएगा यहांसे मैंने पांच दिन तक यह चीज़ लगतार की थी continuously और हुआ कि मैंने टीन डॉलर कमा लिये, पांच दिनों के इंदर मैंने तीन डॉलर कमाली ऐसे करकर और वह जो पैसे मैं ने कमाइज थे यहां पर आड़ नहीं हौये मेरे पास। वह यहां balance में नहीं आए हैं, वो रिमूव हो गए सारे के सारे पैसे, मैं उन पैसों को कमा ही नहीं पाया, मतलब जितने पैसे आप इसके थ्रू कमाएंगे, अगर in the end पता लगता है Google को, तो आपको आपका पैसा नहीं मिलने वाला है, due to invalid activities, तो इस तरह की कोई चीज मत करो, और अपनी ही ads पे ख क्लिक करवा के चाहे वो USA से हो, चाहे वो जर्मनी से हो, कहीं से भी हो बंदा, अगर आप उन से खुदी क्लिक करवा रहे हो, तो इसका कोई फाइदा नहीं है, because कब तक आप इसी तरह से कमाते रहोगे, कमाते रहोगे, इस सच है कि आप अपना time दो blogging को, आप अपना time दो website को, और improve करो अपनी website को, और उसके बाद आपकी website खुद पैसे कमाएगी, तो यह चीज़े करने की आपको जुरूर थी नहीं पड़ेगी, तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही बताना चाहता था, मैं आपको कभी भी अपनी ads पे खुद क्लिक मत करना, और कभी भी किसी और स इक महीने में आती है, एक साल में आती है, कभी ख़़ो सकता है कि जिन्दगी लग जाती है, success को आने को, लेकिन आजाती है, किसी ना किसी दिन आजाएगी, और तब आप बहुत ज्याज़ादा कुश हो जाओगे, तब आपको मेहनत करने की जरूर भी नहीं पड़ेगी, ब बाकी के actions related videos आप description में जाके check कर सकते हो या फिर मेरी playlist या videos, thank you so much, bye, take care.